और आये सीधे रोग करते हैं बीज़पी संसद्य बोर्ड की बैठा के बाद जेपी नंडा मीडिया के सामदे हैं मद्य प्रदेश में जो राज्य सभा में एक उप चुनाव आ रहा है उसके बारे में संसद्य बोर्ड में चर्चा हुई चुनाव समीती की सदस्यों से बादशीत करके संसद्य बोर्ड इस मिर्ने पर पहुँचा है कि जहां तक गुजरात के राज्य सभा की सीठ है हमारे राश्य अध्यक्ष शी अमिद भाई शाह जी संसद्य बोर्ड ने विचार किया है कि वह राज्य सभा के लिए मनुनीत होंगे और उसी तरीके से हमारी टेक्स्टाइल मिनिस्टर और आयन बी मिनिस्टर शीमती स्मृती जुबिन इरानी जी उनका नाम गुजरात से इन दो सीटों पर चैन किया गया है और संसद्य बोर्ड ने इन दोनों नामों पर स्विक्रिती दी है जो बद्य प्रदेश का उप्चुना हो रहा है उसके लिए श्री संपत्या उईके यह हमारी ट्राइबल लीडर है महा कौशल क्शेत्र से संपत्या उईके श्रीमती संपत्या उईके यह हमारी ट्राइबल लीडर है अध्यक्ष हैं यह जिला परिशद की मंडला क्षेत्र के और इसके साथ-साथ इनका संबंद छात्र जीवन में विद्यार्थी परिशत से भी रहा सुस्वत्रती शिशु मंदिर में आपने काम किया ट्राइबल्स के बीच में जन जाती है क्षेत्र में इन्होंने बहुत बखुबी ट्राइबल एराके में काम किया है विभिन जिम्मेवारियों को इन्होंने बभाया है और महिला-ट्राइबल के दृष्टी से महिलाओं के विश्चे को भीनोंने उजागर किया है तो भारतिये जनता पाइटी ने सर्फ समती से इनके नाम को तै किया है शीमती संपत्या उईके ये मद्यप्रदेश के जो हमारी सीट है जो उपचुनाओ की सीट है बाइलेक्शन्स की सीट है इस पर से ये चुनाओ लड़ेंगी इस पर उन्होंने मुहर लगाई उस पर विचार चल रहा है वहां के स्थानिय लोग करेंगे लेकिन दो सीटों के बारे में संसद्या बोर्ड ने मुहर लगाई है हमारे राश्री अध्यक श्री अमित भाई शाह जी और इनके साथ साथ हमारे मंत्री जो केंद्र में है श्रीमती स्मृती जुबिन इरानी जी इन दोनों को नाम को तैय किया है धन्यवार मैंने कहा कि बिहार पर इस वक्की बड़ी कबर आपको बता दें अमित शाह स्पृती इरानी गुजरात से राज्यसभा जाएंगे ये बड़ा फैसला लिया गया है संसेदी बोर्ड की बैठे के बाद अमित शाह गुजरात से र राज्यसभा चुनाव लड़ेंगे अमित शाह गुजरात से राज्यसभा जाएंगे अमित शाह फिलाल विधायक हैं अमित शाह गुजरात से और अब फैसला ये लिया गया है कि बीजेपी अध्याक्ष अमित शाह राज्यसभा चुनाव लड़ेंगे गुजरात से ही वो राज्य सभाज जाएंगे ये है एबीबी नियूज आपको रखे आगे